बारिश के मौसम में थोड़ा तीखा और चटपटा खाना ही खाना अच्छा लगता है तो आज चलिए बनाते हैं चटपटी और तीखी आलू कटेल की सब्जी बिल्कुल देशी स्टाइल से हेलो एवरिवरण वेलकम टू माई चैनल पूजदेशी कीचेन तो चलिए बनाते हैं कटेल और आलू की सब्जी बनाने के लिए हमने 200 ग्राम कटेल चोटे तुकड़ो में काट लिया है एक मीडियम साइज आलू को भी हमने चार से पांच तुकड़ो में काट लिया है चलिए कटेल आलू की सब्जी का पहले मसाला बनाते हैं एक मीडियम साइज प्यास को चोटे टुकड़ो में काटके मिक्सर जार में डालते है आठ से दस कली लैसुन किया है एक चोटा टुकड़ा अधरक का चार से पांच छोटी इलाइची एक बड़ी इलाइची एक चम्मत जीर यह हमने कवाब चीनी या नाग केसर लिया है इसली मार्केट में अबलेवल है गरम मसाले में इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है एक चोटा टुकड़ा दाल चीनी का दस से बारा काली मिर्च थोड़ा सा पानी डाल के एक फाइन पेस बनाकर तैयार कर लेते हैं चथाई कप मस्टर्ड ओल को गरम करते हैं कटेल की सबजी सरसों के तेल में बहुत अच्छी लगती है एक चोटा प्यास कटा हुआ उसको डाल के फ्राइ कर लेते हैं प्यास फ्राइ हो गया है अब इसमें आलो और कटेल डालेंगे और इसको भून लेते हैं हलका ब्राउन होने तक आलो कटेल अब भून गया है अब हमने जो मसाला पीसा था इसको एड़ करते हैं और मसाले को तब तक बूनेंगे जब तक मसाला थोड़ा आल ना छोड़ दें एक से देर चमच पीसे वही लाल मेर चैट करेंगे एक चमच दन्या पाउडर आधर चमच हल्दी पाउडर थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे जिससे की मसाला जले नहीं सब चीजों को अच्छी तरह मिला लेते हैं त्पॉब अच्वाथ सॉल्ट एड़ करते हैं टेस्ट के इसाप से अब इसको किसी प्लेट से ढख कर केबल एक से दो मिनट कुक करते हैं हमने इसको पुक कर के ढखकर से ढख दिया है सबजी अच्छी तरह भुन गई है, मसाला अच्छी तरह सबजी में लिपट गया है अम इसमें ग्रेवी लगाते हैं जितनी ग्रेवी चाहिए उतनी ग्रेवी आप पानी डाले इसमें और कवर करके कुकर को तीन से चार विसी लोने तक इसको को कर लेते हैं कुकर को खोल के चट करते हैं सबजी का अब हम इसमें एक चमर शुद्ध देशी गी लालेंगे अच्छी तरह मिक्स करके हम इसको सर्व करते हैं कटे लालू की सबजी को हमने स्टीम राइस के साथ साथ किया है और पराटे के साथ को सर्व कर सकते हैं रेस्पी पसंद आए तो सबilation के साथ शेयर जरूर करें हाँ अगर मेरे चैनल को अव brig नहीं किया अब तर शेयर कर नहीं करता है तो प्लीज चैनल को सबसक्राइब जरूर करें